स्वागत है सभी का अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे Nursing Success के। तो आज अपन कुछ एक और नई क्लास लेके आए हैं, ठीक है, जिसके अंदर मैंने आपको यहाँ पे लिख रखा है कि जिसके अंदर जो भी RAJASTHAN CHO, ठीक है, और नॉर्सेट और इस और डीएसएसबी जितने भी है अभी चल रही है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आपको क्लास दी जाएगी, क्वेश्चन दिए जाएँगे। और जितने भी अभी जो एग्जाम आने वाला है 3 मार्च को, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग भी अपन को क्लास दी जाएगी। तो चलो शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की। और जितने भी अपने दोस्त हैं उनके साथ ये जो क्लास चल रही है, ठीक है, इसको शेयर कर दीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो चलो सबसे पहले देखते हैं अपन सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है। सबसे पहला क्वेश्चन कहता है route of administration of rota virus, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि जो रोटा वायरस है, ठीक है, रोटा वायरस, रोटा वायरस वैक्सीन होती है, ठीक है, वैक्सीन होती है जो किसके लिए लगाई जाती है, रोटा वायरस के लिए, रोटा वायरस के लिए ये लगाई जाती है वैक्सीन। तो इसका क्या पूछा है, इसका पूछा है रूट अपन को, क्या पूछा है, रूट पूछा है। तो रूट क्या होता है, रूट मतलब ऐसी, ऐसा सिस्टम, ठीक है, ऐसा सिस्टम होता है जो क्या करता है, ड्रग को एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन करने के काम आता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, रूट। अब जो रूट है इसका रोटा वैक्सीन का, रोटा वैक्सीन का रूट है वो क्या होता है, वो होता है ओरल, ठीक है, ओरल होता है, ठीक है। रोटा वायरस के लिए वैक्सीन लगाई जाती है, ठीक है, तो रोटा वैक्सीन इस रूट क्या है, ओरल रूट है, ठीक है। और ये क्या होती है, ये एक ओरल वैक्सीन होती है। और ये इसकी ओरल वैक्सीन का एक इसका फायदा क्या है, ये कन्वीनियंट रहती है, इसके लिए पेनलेस रहती है, पेनलेस वैक्सीन है, ठीक है। इसको क्या बोलता है, पेनलेस। इस, ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि इनमें से कौन सी वैक्सीन है जो क्या है, पेनलेस है, तो इसके अंदर आंसर क्या आएगा, रोटा वैक्सीन। अगर रोटा वैक्सीन है ओरल के अंदर, अगर ओरल के अंदर कोई, कोई दूसरी भी वैक्सीन आती है तो उसके अंदर ये ओरल आएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following vaccine should not be kept in freezer. Question कह रहा है कि इनमें से, इनमें से कौन सी वैक्सीन को अपन फ्रीजर के अंदर नहीं रख सकते, मतलब जहाँ फ्रीजर होता है, फ्रीजर कंपार्टमेंट होता है, ठीक है, फ्रिज के अंदर जहाँ जमने के संभा-, जो वैक्सीन है वो जमने की संभावना बहुत ज्यादा रहती है, ठीक है, बहुत ही मतलब बहुत ज्यादा ठंडा रहता है, ठीक है, माइनस के अंदर रहता है जिसका टेम्परेचर, ठीक है। तो इसमें से कौन सी वैक्सीन है जिनको अपन नहीं रख सकते, ठीक है। तो इसके अंदर जो पोलियो है, ठीक है, पोलियो को माइनस ट्वेंटी से माइनस थर्टी डिग्री अपन रखते हैं, ठीक है। उसके बाद मीजल्स को, मीजल्स को भी अपन माइनस के अंदर रखते हैं, माइनस टू से माइनस एट डिग्री, ठीक है, ये भी उसी के अंदर आती है, या फिर ट्वेंटी से इसको भी थर्टी के अंदर रखते हैं, या फिर माइनस फिफ्टी के अंदर रखते हैं इसको, मीजल्स को। मीजल्स, मम्स एंड रूबेला जो एमएमआर वैक्सीन होती है, ठीक है, एमएमआर जो वैक्सीन होती है उसको भी अपन किसमें रखते हैं, उसको भी अपन रखते हैं डिग्री सेंटीग्रेड माइनस के अंदर, ठीक है। बची कौन सी बची है, जैसे पोलियो हो गई, इसको अपन रखते हैं फ्रीजर कंपार्टमेंट में, ठीक है। डिप्थीरिया पटू, इसको मीजल्स को अपन रखते हैं इसके अंदर, ठीक है, और मीजल्स इसके अंदर भी है, मम्स भी है, रूबेला भी, इन तीनों को भी अपन फ्रीजर कंपार्टमेंट रखते हैं। बचा कौन, ओनली फॉर ऑप्शन बी बचा है, और ऑप्शन बी जो जिसके अंदर डीपीटी वैक्सीन आती है, डीपीटी वैक्सीन, ठीक है, डीपीटी वैक्सीन को अपन कहाँ रखते हैं, फ्रीजर के अंदर, फ्रीजर के अंदर नहीं रखते, ठीक है, क्योंकि अगर ये डीपीटी वैक्सीन, ठीक है, अगर डीपीटी वैक्सीन क्या हो गई, अगर फ्रोज, फ्रोजन हो गई या फ्रोज अगर जम गई तो इसको अपन डिस्कार्ड करते हैं, काम में नहीं ले सकते, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है ASHA worker work at the level, जो आशा होती है वो कहाँ पे वर्क, किस लेवल के ऊपर वर्क करती है। क्वेश्चन कह रहा है कि जो आशा होती है, आशा होती है वो किस लेवल पे वर्क करती है। आशा का लेवल पूछा है कि वो कहाँ पे वर्क करती है, ठीक है। तो मैं बता दूँ आपको कि आशा जो है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, accredited, accredited social health activities, activist, ठीक है। ये आशा की फुल फॉर्म होती है, बहुत बार यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा है, स्टार लगा लीजिएगा। उसके बाद, उसके बाद क्या है कि आशा वर्क, ठीक है, आशा क्या है, सॉरी, आशा क्या है, आशा कहाँ काम करती है, एक कम्युनिटी के अंदर काम करती है, ठीक है। और मेनली आशा कहाँ पे काम करती है, आशा करती है कम्युनिटी के एक विलेज के अंदर, ठीक है। जो गाँव होते हैं उनके अंदर कौन काम करती है, आशा काम करती है, ठीक है। और आशा का काम क्या होता है, आशा का काम क्या होता है, आशा का काम होता है कि जितने भी एएनसी होती है, एंटीनेटल केयर, ठीक है, और पोस्टनेटल केयर।
केयर और चेकअप्स, चेक उनका वो सर्वे करती रहती है, उनका वो ध्यान रखती है किसी भी प्रेग्नेंट वुमन में, ठीक है, प्रेग्नेंट वुमन के अंदर वो ध्यान रखती है। उसके बाद आशा और क्या काम करती है, आशा काम करती है उनको एजुकेशन प्रोवाइड करवाती है, किनको, जो प्रेग्नेंट मदर है उनको एजुकेशन प्रोवाइड करवाती है। उसके अलावा <laughs> जितने भी न्यूट्रिशन वगैरह होते हैं, ठीक है, न्यूट्रिशन वगैरह जो है उन, उनका भी लेवल ध्यान में रखती है और वो भी प्रोवाइड करवाती है, ठीक है, और उनके बारे में एजुकेशन प्रोवाइड करवाती है। तो इसके अंदर कहा गया है ASHA worker work at the level, जो आशा होती है, ठीक है, वो कहाँ पे वर्क करती है, वो करती है विलेज लेवल पे। किस जगह पे काम करती है आशा, आशा काम करती है विलेज लेवल पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अगला क्वेश्चन है which of the following anti tubercular drug cause peripheral neuropathy. इनमें से, ठीक है, इनमें से एंटी कौन सी anti, anti tubercular, tubercular drug होती है वो क्या करती है, पेरिफेरल, पेरिफेरल न्यूरोपैथी करती है, न्यूरोपैथी करती है, ठीक है। अब इनमें से मैं बता दूं आपको, जैसे आइसोनियाजाइड, आइसोनियाजाइड, पायराजिनामाइड, रिफामसिन, रिफामसिन, ठीक है, रिफामसिन, ठीक है। उसके बाद है dapsone. Dapsone is the drug of choice of leprosy. Leprosy की जो ड्रग ऑफ चॉइस होती है वो कौन है, वो है डेप्सोन, ठीक है। अब जो इसके अंदर पूछा है कि ऐसी कौन सी ड्रग होती है एंटी ट्यूबरकुलर जो टीबी को खत्म करती है, उनमें से ऐसी कौन सी ड्रग है जो क्या करती है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी करती है, ठीक है। तो मैं बता दूं जो पेरिफेरल, जो पेरिफेरल न्यूरोपैथी करने वाली ड्रग है, ठीक है, उसका नाम है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी करने वाली ड्रग कौन सी है, न्यूरोपैथी करने वाली ड्रग कौन सी है, आइसोनियाजाइड, ठीक है। आइसोनियाजाइड क्या है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी करती है। अब अगले अपन क्रम में देखते हैं कि पायराजिनामाइड, ठीक है, पायराजिना, जैसे पायराजिनामाइड क्या करती है, ये करती है हिपेटो, हिपेटोटॉक्सिक होती है, ठीक है। उसके बाद यूरीमिया करती है ये, कौन सी, पायराजिनामाइड, ठीक है। उसके बाद क्या करती है, हेपेटोटॉक्सिक यूरिसीमिया करती है, यूरिसीमिया करती है कौन, पायराजिनामाइड। उसके बाद गाउट की जो प्रॉब्लम आती है, ठीक है, जी ओ यू टी, गाउट की जो प्रॉब्लम आती है जिसके अंदर सबसे पहले साइन क्या दिखता है, जो ग्रेट टो है उसके अंदर वो मतलब स्वेलिंग आने लगती है, जो पायराजिनामाइड ये क्या करता है, गाउट की यूरिसीमिया के कारण क्या करता है, ये गाउट के मतलब गाउट जो डिजीज है उसको बढ़ा, बढ़ावा देता है, कौन देता है, पायराजिनामाइड, ठीक है। उसके बाद रिफामसिन में क्या होता है, रेड एंड ऑरेंज, रेड एंड ऑरेंज कलर का, ऑरेंज कलर का यूरिन आता है, ठीक है। रिफाम्सिन में क्या होता है, रेड एंड ऑरेंज कलर का यूरिन आता है। और डेप्सोन मैंने आपको बताया कि डेप्सोन है डीओसी किसकी, लेप्रोसी की, लेप्रोसी की, लेप्रोसी की ड्रग ऑफ चॉइस है कौन, डेप्सोन। तो ये पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग होती है जो करती है पेरिफेरल न्यूरोपैथी। तो पेरिफेरल न्यूरोपैथी करने वाली ड्रग मैंने आपको बताया कि आइसोनियाजाइड ड्रग होती है, वो क्या करती है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी करती है, ठीक है। पायराजिनामाइड हेपेटोटॉक्सिक होती है, गाउट करती है, यूरिसीमिया करती है, यूरिसीमिक सिंड्रोम करती है, ठीक है। रिफाम्सिन होती है वो क्या करती है, रेड, रेड ऑरेंज कलर का क्या करती है, यूरिन पास आउट होता है, जो यूरिन होता है जो अपन पास आउट करता है वो कलर, उसका कलर क्या होता है, चेंज होता है रेड कलर का, ठीक है, जितने भी। और डेप्सोन क्या है, डेप्सोन है ड्रग ऑफ चॉइस किसकी, लेप्रोसी की, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है the rural health scheme, the rural health scheme was based on the recommendation of which committee, ठीक है। The rural health scheme was based on the recommendation of which committee, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि जो रूरल हेल्थ स्कीम आई थी जितने भी, ठीक है, उनके अंदर कौन सी कमेटी ने रूरल हेल्थ स्कीम के लिए रिकमेंडेशन प्रोवाइड करी थी। तो अपन देखते हैं कि कौन सी कम्युनिटी थी वो। तो सबसे पहले अपन स्टार्टिंग से पढ़ते हैं कि श्रीवास्तव कमेटी ने क्या किया था, चड्डा ने, करतार ने और जंगलवाल ने क्या क्या रिकमेंडेशन दी थी हेल्थ स्कीम के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले आप कम्युनिटी अपन पढ़ते हैं श्रीवास्तव कमेटी, ठीक है, श्रीवास्तव, श्रीवास्तव कमेटी, श्रीवास्तव जो कमेटी थी, ठीक है, वो 1974 में आई थी, ठीक है। अब 1974 में आई, अब इस 1974 में आने के बाद इस कमेटी ने क्या दिया था, इस कमेटी ने दिया था group on, group on medical man power, medical man power support, ठीक है। जो मेडिकल मैन पावर और group on medical man power support जो दिया था वो किसने दिया था, श्रीवास्तव कम्युनिटी, श्रीवास्तव कमेटी ने दिया था, ठीक है। और इस जो श्रीवास्तव कम्युनिटी है, ठीक है, इसने क्या किया था कि पीएचसी जो प्राइमरी हेल्थ केयर होती है, प्राइमरी हेल्थ केयर की जो रिकमेंडेशन होती है वो किसने दी थी, श्रीवास्तव कमेटी ने दी थी, ठीक है। 1974 में आई थी ये, ठीक है, ठीक है। उसके बाद और जब उसके बाद जो मतलब उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर में इसने क्या की थी, रिकमेंडेशन दी थी ये दोनों चीजें, ठीक है। लेकिन 1976 के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया था, इस जितने भी दोनों रिकमेंडेशन थी श्रीवास्तव कमेटी की, उसको क्या कर लिया था, एक्सेप्टेड कर लिया था, ठीक है। तो उसके बाद और जो रूरल हेल्थ स्कीम है, रूरल हेल्थ स्कीम वाली जो रिकमेंडेशन थी वो भी किसने दी थी, ये दी थी इसने श्रीवास्तव कमेटी ने, ठीक है। उसके बाद अपन अगला, अगला देखते हैं। इसके बाद कुछ पढ़ते हैं, जैसे चड्ढा कमेटी है, ठीक है। चड्ढा कमेटी ने क्या दिया था, चड्ढा कमेटी उन्नीस सौ तिरसठ में आई थी, उन्नीस सौ तिरसठ में आई थी। कौन लेके आया था, एम एस चड्ढा, ठीक है। इसके वो थे जिन, जिन्होंने ये चड्ढा कमेटी लेके आए थे, ठीक है। इसके अंदर चड्ढा कमेटी क्या, इसने कुछ चीजें दी थी, जैसे मलेरिया इरिडिकेशन, मलेरिया इरिडिकेशन के लिए जो कहा था वो किसने कहा था, चड्ढा कमेटी ने कहा था, ठीक है। उसके बाद जो मल-, मल-, मलेरिया इरिगेशन जो प्रोग्राम होता है, ठीक है, वो कौन लेके आया था, चड्ढा कमेटी लेके आई थी, ठीक है। उसके बाद अपन पढ़ते हैं करतार सिंह कमेटी के बारे में, करतार सिंह के बारे में, ठीक है। करतार सिंह कमेटी क्या कहती है, करतार सिंह कमेटी कहती है, ठीक है, करतार सिंह कमेटी क्या कहती है, करतार सिंह आई थी 1973 के अंदर आई थी, ठीक है। उसके बाद करत-, करतार सिंह कमेटी क्या कहती है, फैमिली प्लानिंग केपी, ओके, ठीक है। करतार सिंह कमेटी जी थी, इसने ये जो करतार सिंह कमेटी ये लेके आई थी multipurpose, multipurpose health worker, health worker को इसने रिकमेंडेड किया था, इसने करतार सिंह कमेटी ने। उसके, उसके बाद जंगलवाला, जंगलावाला कमेटी, ठीक है, इसने इसके और वो लाने वाला कौन था, फादर ऑफ एन जंगलावाला, ठीक है। और इसका दूसरा नाम क्या दिया था, इसका दूसरा नाम दिया था central counselling of health appointed committee, ठीक है। तो ये हो गई कमेटियां, तीन मैंने कमेटियां जो इंपॉर्टेंट थी वो बता दी। उसके बाद जो पीएचसी वगैरह ये लेके आए, ये श्रीवास्तव कमेटी लेके आए, ठीक है। रूरल हेल्थ स्कीम जितनी भी थी ये कौन लेके आया, श्रीवास्तव कमेटी लेके आया। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अगला क्वेश्चन है a type of immunity A type of immunity that occur when the vaccination of a portion of population provide protection to unprotected individual is. Question ऊपर नीचे हो गया, ठीक है। ए टाइप ऑफ इम्यूनिटी, ठीक है, ये पूछ रहा है कि type of immunity that occur when the vaccination of a portion of population provide protection to unprotected individual. Option first है पैसिव इम्यूनिटी, ऑप्शन सेकंड है कॉन्टैक्ट इम्यूनिटी, ऑप्शन थर्ड है हर्ड इम्यूनिटी और ऑप्शन फोर है एक्टिव इम्यूनिटी। तो इसके अंदर मैं आपको बताऊं कि इम्यूनिटी किसे कहते हैं। सबसे पहले बात आती है कि इम्यूनिटी किसे कहते हैं। इम्यूनिटी, ठीक है, इम्यूनिटी क्या होती है? ये biological, biological complex, complex system होता है, ठीक है, जिसके अंदर किसी मैन की खुद जो अपन जो मैन होता है उसकी क्या होती है, कैपेसिटी होती है, कैपेसिटी होती है to tolerate, tolerate individual self, self को टॉलरेट करने की एक कैपेसिटी होती है जिसके अंदर किसी और किसके सामने कोई भी फॉरेन बॉडी जब आती है उसको उसके अगेंस्ट में, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, इम्यूनिटी बोलते हैं। अब दो तरह की इम्यूनिटी होती है, कितनी तरह की, दो तरह की इम्यूनिटी होती है, एक होती है एक्टिव, एक होती है पैसिव, ठीक है, एक होती है एक्टिव, एक होती है पैसिव। ऐसी इम्यूनिटी जो अपना ओवन खुद का इम्यून सिस्टम, इम्यून सिस्टम अपन को देता है वो एक्टिव हो गई, और ऐसी इम्यूनिटी जो अपन किसी भी इम्यूनिटी, मतलब किसी भी जैसे कोई भी कोई डिजीज अपन को हुई उससे प्राप्त होती है, ठीक है, किसी भी पैथोजन से जन्म के होने के बाद जो प्राप्त होती है, ठीक है, उसको बोलते हैं पैसिव इम्यूनिटी, ठीक है। अब मैं बताऊं आपको कि कुछ इम्यूनिटी के टाइप दिखा दूं मैं आपको, ठीक है। पहले आप लिख लो इम्यूनिटी, इम्यूनिटी, इम्यूनिटी के कितने टाइप होते हैं? इम्यूनिटी के होते हैं दो टाइप। एक होते हैं कौन सी, एक होती है इन्नेट, एक होती है एक्वायर्ड। एक्वायर्ड या फिर इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं एडेप्टिव, एडेप्टिव, ठीक है। ये होगी, ये दो टाइप के होंगे, ठीक है। उसके बाद दो टाइप के बाद, इसके बाद इसके अंदर एडेप्टिव के अंदर दो टाइप होते हैं। कौन कौन से होते हैं एडेप्टिव के अंदर दो टाइप? पहला हो गया नेचुरल और दूसरा कौन सा हो गया आर्टिफिशियल, ठीक है। अब नेचुरल के अंदर दो हो गए, एक हो गया पैसिव, पैसिव नेचुरल, एक हो गया एक्टिव नेचुरल, नेचुरल। उसके बाद आर्टिफिशियल में भी दो हो गए, एक हो गया पैसिव, एक हो गया एक्टिव, ठीक है। अब जो पैसिव, अब सबसे पहले आप देखिए, ठीक है, सबसे पहले आप देखिए पैसिव नेचुरल, ठीक है, जो पैसिव नेचुरल है वो कहाँ से मिलती है? वो मैटरनल से मिलती है। मैटरनल मतलब माँ से, जो प्लेसेंटा वाली बात आती है, ठीक है, जो प्लेसेंटा से जो मिलता है, ठीक है, वो मिलता है माँ से मिलता है। उसके बाद एक्टिव नेचुरल आती है, ठीक है, वो मिलती है किससे? किसी भी इन्फेक्शन से, किसी भी इन्फेक्शन से अपन को क्या मिलती है? एक्टिव नेचुरल। जैसे चिकन पॉक्स हो गया, और चिकन पॉक्स के होने के बाद, ठीक है, चिकन पॉक्स के होने के बाद जो अपन को मिलती है, ठीक है, वो कौन सी है? एक्टिव नेचुरल है। उसके बाद आर्टिफिशियल पैसिव के अंदर क्या आ गया? एंटीबॉडी जो भी होती है, ठीक है, ट्रांसफर होती है, एंटीबॉडी मदर से बच्चे के अंदर जो ब्रेस्ट मिल्क से ट्रांसफर होती है वो हो गई, ठीक है, पैसिव। उसके बाद एक्टिव, एक्टिव कौन सी होगी? आर्टिफिशियल में एक्टिव कौन सी है? इम्यूनाइजेशन से, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन ये, ये टाइप हो गया इम्यूनिटी के, ठीक है, इनमें से एक क्वेश्चन फिक्स आना, ठीक है, इनमें से एक क्वेश्चन फिक्स आना इसके अंदर, सीएचओ के अंदर। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? Which among the following is an indicator of prevalence of contraceptive in the community? ठीक है, क्वेश्चन बोल रहा है which among the following is an indicator of the prevalence of contraceptive practice in the community, ठीक है, which among the following, ठीक है, ये बोल रहा है। तो इसके अंदर अपन देखते हैं सबसे पहले ऑप्शन ए क्या कहता है, ये कहता है, क्वेश्चन कह रहा है which among the following is indicator of the prevalence of contraceptive practice in India in the community. कोई भी प्रिवेलेंस होती है किसी भी कॉन्ट्रासेप्टिव्स की, ठीक है, तो वो कम्युनिटी में सबसे ज्यादा इंडिकेट कौन करता है? मतलब इसका ये हो गया कि कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव अगर कोई यूज में ले रहा है या उसकी तादाद बढ़ रही है, तो सबसे ज्यादा अपन वो जो कॉन्ट्रासेप्टिव है वो कौन सा कॉन्ट्रासेप्टिव है जिसको तादाद बढ़ रही है, क्योंकि वो कॉन्ट्रासेप्टिव इसलिए काम में लिया जा रहा है क्योंकि उसकी जो, जो क्षमता है वो अच्छी काम कर रहा है वो, ठीक है, इसलिए उसकी जो तादाद है वो बढ़ रही है, ठीक है। जो इस-, इनमें से कौन सा इंडिकेटर है, ठीक है, तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन लिखा हुआ है couple protection rate, general fertility rate, small family norms और ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट, ठीक है। तो अपन बात करते हैं, ठीक है, कपल प्रोटेक्शन रेट, ठीक है, इसके बारे में। तो कपल प्रोटेक्शन रेट क्या होती है? सीपीआर, कपल प्रोटेक्शन रेट क्या होती है कि is the percentage of eligible couple effectively, ठीक है, is a, is a percentage of कपल, ये किसका परसेंटेज है, एलिजिबल, एलिजिबल कपल, ठीक है, एलिजिबल कपल जो क्या कहता है, इफेक्टिवली, इफेक्टिवली क्या है, प्रोटेक्ट हो चुका है किससे, कॉन्ट्रासेप्टिव से, ठीक है, किससे हो चुका है, कॉन्ट्रासेप्टिव से। अगर वो कॉन्ट्रासेप्टिव से, ठीक है, अगर वो प्रोटेक्ट हो चुका है तो क्या होगा, वो कॉन्ट्रासेप्शन ज्यादा काम मिलेगा, ठीक है, उसकी तादाद बढ़ेगी। इंडिकेटर है एक तरीके से कि कॉन्ट्रासेप्टिव प्रैक्टिस कम्युनिटी के अंदर कौन सा अच्छा इंडिकेटर है जिसके अंदर कपल प्रोटेक्शन रेट देखी जाती है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, इसका आंसर है कि वो कहाँ, अपन को क्या देखेंगे, अपन देखेंगे कपल प्रोटेक्शन रेट को देखेंगे किसी भी कॉन्ट्रासेप्टिव की तादाद चेक करने के लिए, ठीक है। तो आंसर जाएगा, आंसर जाएगा ए, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद जीएफआर क्या होता है, जनरल फर्टिलिटी रेट, ठीक है, एक से लेके छत्तीस महीने तक जन्मने वाले, ठीक है, एवरेज नंबर, एवरेज नंबर जितने भी चिल्ड्रन जन्मे हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं जीएफआर। एक से लेके छत्तीस महीने तक जितने भी बच्चे जन्मे हैं, ठीक है, जितने भी बच्चे एवरेज जन्मे हैं उनको उस, उस चीज को क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं जनरल फर्टिलिटी रेट, जीएफआर बोला जाता है। उसके बाद मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्शन क्या होता है, ठीक है, मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्शन होता है long acting sorry long acting reversible contraception, ठीक है। उसके बाद लॉन्ग एक्टिंग के बाद एक होती है हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव, ठीक है, उसके बाद एक होती है बैरियर, एक होती है इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव और परमानेंट कॉन्ट्रासेप्टिव। परमानेंट के अंदर वैसेक्टोमी ट्यूबेक्टोमी आएगा, ठीक है, इमरजेंसी के अंदर अनवांटेड सेवेंटी टू आएगा, ठीक है, जिसके अंदर नोरेस्ट्रॉल होता है, और बैरियर के अंदर कॉन्डोम्स वगैरह आएँगे। हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव में पिल्स आएगी, ठीक है, जितनी भी पिल्स है वो हार्मोनल के अंदर ऐड होगी। उसके बाद कौन जो लॉन्ग एक्टिंग रिवर्सिबल कॉन्ट्रासेप्शन है, ठीक है, उसके बाद उसके अंदर क्या आएगा, इम्प्लांट आएगा, आईयूडी आएगा, ठीक है, और हार्मोन के अंदर पिल्स आएँगे, ठीक है। ये हो गया सारा कॉन्ट्रासेप्शन। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अगला क्वेश्चन है हंड्रेड करोड़ वैक्सीनेशन completed in India on. जो 100 करोड़ वैक्सीनेशन हुआ है इंडिया में, 100 करोड़ वैक्सीनेशन हुआ है, ठीक है, वो कब हुआ, डेट पूछ रहा है ये। तो जो 100 करोड़ वैक्सीनेशन हुआ है, ठीक है, वो हुआ था 21 अक्टूबर 2021 में, ठीक है। तो 21 अक्टूबर 2021, 2021 ये रहा, 21 अक्टूबर 2021 ये रहा। तो 21 अक्टूबर 2021 में क्या हुआ था, 100 करोड़ वैक्सीन, वैक्सीनेशन हुआ था कोविड टाइम के अंदर, ठीक है। और वो किसके थ्रू हुआ था, कोविशील्ड और कोवैक्सीन उस टाइम चल रही थी, तो उसी टाइम ये स्टार्ट हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Okay, oral polio vaccine under pulse polio immunization programme is given to of what age. मतलब बोल रहे हैं कि pulse polio, pulse polio immunization, immunization programme के तहत जो अपन पोलियो की वैक्सीन होती है वो कब या कौन से बच्चों को पिला सकते हैं, या फिर कहाँ तक, किस उम्र तक के बच्चों को पिला सकते हैं, किस एज वाले बच्चों को अपन पोलियो की जो वैक्सीन है वो पिला सकते हैं, ठीक है। तो पल्स पोलियो जो प्रोग्राम था, ठीक है, उसका मोटो ये था कि 100%, ठीक है, पल्स पोलियो का मोटो क्या था, मोटो क्या था, कवरेज करना है 100%, 100% कवरेज करना है किनको, इम्यूनाइजेशन से बच्चों को कवरेज करना है, ठीक है। उसके बाद ये जो, जो पल्स पोलियो पिलाया गया था, ठीक है, पहले था एक साल के लिए, ठीक है, बाद में इसको चेंज करके कितना कर दिया, इसको बाद में चेंज करके कर दिया कितना, 5 साल तक। अब जितने भी बच्चे जो 5 साल के अंदर अंदर आते हैं, ठीक है, अप टू 5 ईयर, उन सभी को क्या करना है, वो सभी किसमें आते हैं, पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के तहत उनको पोलियो जो है वो पिलाई जाती है, जो वैक्सीन पिलाई जाती है, पल्स पोलियो वैक्सीन उनको पिलाई जाती है, ठीक है। और ये जो पल्स पोलियो है किसके अगेंस्ट में पिलाई जाती है, ये जो पल्स पोलियो है ये पोलियो वायरस के अगेंस्ट में पिलाई जाती है, ठीक है, पोलियो वायरस के अगेंस्ट में पिलाई जाती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है the causative agent of Lyme disease, ठीक है, जो लाइम होती है, लाइम डिजीज डिजीज होती है, उसका पॉजिटिव एजेंट पूछा है, ठीक है। तो पॉजिटिव एजेंट कौन सा होगा लाइम डिजीज का, ठीक है। तो सबसे पहले जान लीजिए लाइम डिजीज, लाइम जो डिजीज है आपकी वो कौन सी है, वो एक तरीके से वेक्टर बॉर्न डिजीज है, ठीक है। किसी भी टिक के, ठीक है, ब्लैक, ब्लैक टिक के, ठीक है, किसी ब्लैक या लेग्ड टी टिक के क्या हो, क्या करने से, बाइट करने से, ठीक है, टिक के बाइट करने से ये फैलती है, कौन सी, लाइम डिजीज, ठीक है, ये वेक्टर बॉर्न डिजीज है। उसके बाद इसमें सिम्टम्स कौन से कौन से आते हैं, सिम्टम्स कौन से आते हैं ये वो भी देख लीजिए। सिम्टम्स आते हैं फीवर हो गया, ठीक है, एक बाद हेडेक होता है, ठीक है, हेडेक के बाद फटीग होता है, फटीग के बाद एरिथमा मार्जिन्स, ठीक है, एरिथमा मार्जिन्स होते हैं, मतलब रैशेस पड़ जाते हैं स्किन के ऊपर, ठीक है, रेड रेड रैशेस पड़ जाते हैं, ठीक है, ये हो गया लाइम डिजीज के सिम्टम्स, ठीक है। उसके बाद इसका पॉजिटिव एजेंट, एजेंट कौन सा है, इसका पॉजिटिव एजेंट है बोरेलिया, बोरेलिया बुर्गडॉर्फेरी, बुर्गडॉर्फेरी इसका पॉजिटिव एजेंट है कौन सा, बोरेलिया बुर्गडॉर्फेरी। तो इसके अंदर यही है इसका पॉजिटिव एजेंट, ठीक है, आंसर सी हो गया, ठीक है। अब जो ये लाइम डिजीज है, ठीक है, इसके अंदर अपन प्रिवेंशन करने के लिए क्या करेंगे, ठीक है, प्रिवेंशन करना है अपन को लाइम डिजीज का, तो प्रिवेंशन के लिए अपन क्या करेंगे, प्रिवेंशन करने के लिए इंस्पेक्ट करेंगे, ठीक है, इंस्पेक्ट करेंगे कि कोई भी डिजीज वो रिफ्लेक्ट हो रही नहीं है, रिमूव, रिमूव करेंगे किसको, टिक को रिमूव करेंगे, रिड्यूसिंग टिप, रिड्यूसिंग करेंगे टिक, जितने भी टिक फैल रहे हैं उनको रिड्यूस करेंगे, क्या है, प्रिवेंशन है, ठीक है। ट्रीटमेंट क्या होगा इसका, डॉक्सीसाइक्लिन, ठीक है, और एमोक्सिलिन, ठीक है, वो भी कितने दिनों तक, चौदह दिनों तक डॉक्सीसाइक्लिन और एमोक्सिलिन उनको प्रोवाइड करवाएँगे अपन, ठीक है। उसके बाद इसका कॉम्प्लिकेशन, न्यूरोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशन होता है, ठीक है, लाइम डिजीज का लाइम आर्थराइटिस होती है, ठीक है, लाइम कार्डाइटिस होती है, लाइम, इसका कॉम्प्लिकेशन क्या है, कॉम्प्लिकेशन हो सकता है कि लाइम आर्थराइटिस हो, ठीक है, क्या हो कॉम्प्लिकेशन क्या है इसका, लाइम आर्थराइटिस हो, आर्थराइटिस हो, लाइम कार्डाइटिस हो, ठीक है, ये क्या है इसके कॉम्प्लिकेशन है, ठीक है। अगला पढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन करता है the programme that aim to train, okay sorry ये रेन नहीं है यहाँ पे, ये ट्रेन है, ठीक है। Train health personnel in basic newborn care and resuscitation, ठीक है। जब भी किसी, ठीक है, किसी भी हेल्थ पर्सनल को ट्रेन किया जाता है कि न्यूबॉर्न की केयर के लिए, तो एक प्रोग्राम, प्रोग्राम चलाया गया था जिसका नाम है राष्ट्रीय, सॉरी, नवजात, नवजात शिशु सुरक्षा कार्यक्रम, ठीक है, नवजात शिशु सुरक्षा कार्यक्रम चलाया गया था, ठीक है। अब नवजात शिशु कार्यक्रम टू ट्रेन द है, इसका एम क्या था कि ट्रेन करना किसी भी पर्सन को, ठीक है, उसके बाद रिससिटेट करना या ट्रेन करना जब न्यूबॉर्न जन्मा होता है, ठीक है, उसको क्या करना, रिससिटेट करना, उसको, उसको अच्छी केयर या बेसिक केयर जितनी भी होती है वो प्रोवाइड करवाना, इस प्रोग्राम का क्या था, मोटो था या एम था, ठीक है। अब ये प्रोग्राम के अंदर कौन-कौन सी मेन चीजें इंक्लूड की जाती है, ठीक है, मेन मेन चीज कौन सी, एक तो हो गया हाइपोथर्मिया से प्रिवेंट करना, हाइपोथर्मिया, हाइपोथर्मिया से प्रिवेंट करना, प्रिवेंशन, प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शन, जो अर्ली इन्फेक्शन होता है, जब भी कोई न्यूबॉर्न पैदा होता है तो उसका अर्ली इन्फेक्शन होने के चांस बढ़ जाते हैं, तो इन्फेक्शन से प्रिवेंशन करना, ठीक है। उसके बाद early initiation of breast feeding, early initiation of breast feeding, ठीक है, अर्ली इनिशिएशन कराना ब्रेस्ट फीडिंग से, हाइपोथर्मिया से बचाना, इन्फेक्शन जो हो रहा है उससे बचाना, क्योंकि अर्ली जब भी पैदा, बच्चा पैदा होता है तो उसको इन्फेक्शन होने के चांस बढ़ जाते हैं, ठीक है, तो ये चीज करवाना। उसके बाद जितनी बेसिक जो केयर होती है, ठीक है, बेसिक केयर होती है, ठीक है, वो उसको प्रोवाइड करवाना, ठीक है। और ये जो ट्रेनिंग होती है नवजात शिशु सुरक्षा कार्यक्रम के अंदर जो ट्रेनिंग दी जाती है, किसी भी ट्रेनिंग दी जाती है किसी भी इसको जो हेल्थ केयर पर्सनल, पर्सनल होता है उसको ट्रेनिंग क्यों दी जाती है, क्योंकि जो बच्चों की जो न्यूबॉर्न की जो नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट है, नियोनेटल जो मोर्टेलिटी, मोर्टेलिटी रेट है उसको रिड्यूस करने के लिए, और जो ट्रेनिंग दी जाती है वो कितने दिन दी जाती है, ओनली टू डेज दी जाती है, ठीक है, दो दिन उसको ट्रेनिंग दी जाती है इसके संदर्भ में। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, <coughs> अगला क्वेश्चन है yellow colour cannula, yellow colour cannula use in infant. तो येलो कलर का कैनुला था वो कौन से कलर, कौन सी साइज का होता है, ये साइज पूछ रहा है, ठीक है, साइज पूछ रहा है। तो मैं आपको बता दूं साइज इसमें वैसे वैसे चॉइस होता है, ठीक है, चॉइस कलर का येलो कलर होता है, ठीक है, जो क्या करते हैं इन्फेंट के अंदर यूज में लेते हैं, ठीक है। तो डायरेक्ट आंसर था इसका। और उसके बाद मैं और बता दूं, सोलह कलर का, ठीक है, सोलह कलर का होता है ग्रे कलर का, ठीक है, चौदह कलर का होता है ऑरेंज, ऑरेंज कलर का, ठीक है। जो भी ये दोनों क्या होते हैं, जो भी लार्ज वेंस के अंदर ये रिक्वायर होते हैं। उसके बाद ठीक है, ये गोज लिख लेना यहाँ पे। उसके बाद एक आता है अठारह गोज का, ठीक है, अठारह गोज का, अठारह गोज का किसमें काम में लेते हैं, ये ग्रीन कलर का होता है, ठीक है, ग्रीन कलर का होता है। ये किसमें, ये ब्लड के अंदर, ब्लड जो ट्रांसफ्यूजन होता है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन या ट्रॉमा, ट्रॉमा से कोई पेशेंट आया, ठीक है, ब्लड उसको चढ़ाना है, सर्जरी हो रही हो, ठीक है, सर्जरी के टाइम ये अठारह गोज का काम में लेते हैं। उसके बाद अठारह के बाद एक और आ गया बीस गोज का, बीस गोज का कौन सा है कलर, ये होता है पिंक कलर, किसका होता है, पिंक कलर होता है। तो pink colour most commonly use में ले सकते हैं, कॉमनली, कॉमनली यूज में ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ब्लू वाला मिल जाए तो उस, अगर वो नहीं मिलता ब्लू वाला तो उसकी जगह आप पिंक यूज में ले सकते हैं, कॉमनली एडल्ट के लिए काम में लिया जाता है, ठीक है, पिंक वाला एडल्ट। उसके बाद बीस के बाद और कौन सा हो गया, इसके बाद बाईस नंबर का हो गया, बाईस गोज का कौन सा हो गया, ब्लू कलर का हो गया, जो कि एडल्ट के अंदर काम में मोस्टली लिया जाता है। और उसके बाद हो गया चौबीस गोज का, चौबीस गोज का येलो कलर का होता है, जो किसी बेबी या इन्फेंट के अंदर इसमें लिया जाता है, ठीक है। तो ये हो गए जितने भी कैनुला थे, ये कौन सा कैनुला कहाँ यूज में आता है, कितने गोज का होता है, किस कलर का होता है, ये यहाँ पे बता दिया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अगला क्वेश्चन है the systematic and continuous collection of data as part of the nursing process is called. किसी भी नर्स, अगर किसी हॉस्पिटल के अंदर अगर कोई पेशेंट आता है, ठीक है, पेशेंट कम्स हुआ, उसके बाद कम पेशेंट आने के बाद उस पेशेंट का डाटा कलेक्शन करना, डाटा कलेक्शन करना, ठीक है, डाटा कलेक्शन करना, वो भी कंटिन्यूस फॉर्म में, कंटिन्यूस फॉर्म में, ठीक है, तो उसको क्या बोला जाता है? अगर कोई भी नर्स अगर कोई भी डाटा कलेक्शन कर रही है कंटिन्यूस फॉर्म में, पेशेंट को पूछ के या खुद के अनुमान से, ठीक है, पेशेंट को पूछना भी है और कंटिन्यूस डाटा कलेक्शन कर रही है, तो उस चीज को क्या बोल जाता है, ठीक है। जैसे नर्सिंग प्रोसेस के अंदर उस चीज को, नर्सिंग प्रोसेस के अंदर पांच चीजें होती है। एक होता है असेसमेंट, ठीक है, एक होता है डायग्नोसिस, एक होता है प्लानिंग, एक होता है इम्प्लीमेंटेशन, और चौथा लास्ट होता है fifth number evaluation. Evaluation is the best system जिसके अंदर अपन ये चेक कर सकते हैं कि ठीक है, इफेक्टिवनेस चेक करने के लिए जो काम में लिया जाता है मेथड वो होता है इवाल्यूएशन, ठीक है। तो सबसे पहले अगर कोई पेशेंट आता है, ठीक है, तो उसका असेसमेंट और उसकी हिस्ट्री जितनी भी होती है, ठीक है, उसका हिस्ट्री और उसकी जितनी भी हिस्ट्री होती है, जितनी भी जो कोई अनदर अगर मान लो कहीं से रेफरल आया, ठीक है, तो वो चेक करने के लिए उसका असेसमेंट किया जाता है पेशेंट का, ठीक है। कोई भी प्रीवियस हिस्ट्री है, कोई अगर डिजीज है तो उसका असेसमेंट किया जाता है, उस असेसमेंट के आधार पर उसको ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाता है। तो जो ठीक है, जो भी पेशेंट आता है उसका असेसमेंट, असेसमेंट सबसे जरूरी होता है नर्सिंग प्रोसेस के अंदर, ठीक है। तो असेसमेंट के द्वारा ही अपन जितने भी उसका डाटा होता है वो कलेक्शन कर सकते हैं। तो राइट आंसर कौन सा, right answer will be A हो गया इसका, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, ठीक है। अब ये बोल रहा है Monday fever is the other name, Monday fever होता है, ठीक है। मंडे फीवर क्या होता है? Monday fever, Monday fever is the other name, Monday fever is the other name. Monday fever को दूसरा नाम किस नाम से मंडे फीवर को जाना जाता है, ठीक है। तो जब भी किसी फैक्ट्री में इनहेलेशन के द्वारा, इनहेलेशन के द्वारा कोई भी डस्ट पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल अगर अपने लंग्स के अंदर चल जाते हैं, ठीक है, उनसे कुछ डिजीज होती है, ठीक है, अलग-अलग जगहों की अलग-अलग डिजीज होती है, ठीक है, उनके अंदर ये क्वेश्चन डाला गया, उस हिसाब से उस, उसका एक पार्ट है ये क्वेश्चन, ठीक है। जो ये जो इनहेलेशन होते हैं ये क्या करते हैं, they as a, they act as a, act as किसके तरह ये काम करते हैं, एलर्जन की तरह काम करते हैं, एलर्जन की तरह, एलर्जी, एलर्जन की तरह काम करते हैं। एंड ट्रिगर इंफ्लामेटरी प्रोसेस, ये किसको ट्रिगर करते हैं, ये ट्रिगर करते हैं इंफ्लामेटरी प्रोसेस को, इंफ्लामेटरी, इंफ्लामेटरी प्रोसेस को ये ट्रिगर करते हैं, ठीक है। अब जो एस्बेस्टोसिस होता है, सबसे पहले अपन ले लेते हैं एस्बेस्टोसिस। एस्बेस्टोसिस, एस्बेस्टोसिस क्या होता है तो इसके बारे में अपन जानते हैं। एस्बेस्टोसिस होता है एस्बेस्टोस, एस्बेस्टोस, एस्बेस्टोस के पार्टिकल जो होते हैं, ठीक है, उनको क्या करना, इनहेल्ड करना, इनहेल्ड करना, एस्बेस्टोस के जो पार्टिकल होते हैं उनको इनहेल्ड करना, जिसकी वजह से क्या होगा, ठीक है, एस्बेस्टोस के जो पार्टिकल होते हैं उनको इनहेल करना और वो लंग्स के लिए प्रॉब्लम करना और एलर्जिक रेस्पॉन्स क्रिएट करना लंग्स, ठीक है, तो वो क्या कहलाता है, एस्बेस्टोसिस कहलाता है। एस्बेस्टोस जो पार्टिकल होते हैं उनको इनहेल, इनहेल करना एस्बेस्टोसिस कहलाता है, ठीक है। उसके बाद सिलिकोसिस, सिलिकोसिस क्या होता है, सिलिका डस्ट होती है, सिलिका डस्ट होती है, ठीक है, उनको इनहेल करना सिलिकोसिस कहलाता है, ठीक है। एंथ्रोकोसिस क्या होता है, A N T H R, anthracosis क्या होता है, एंथ्रोकोसिस होता है कि जो कोयले की जो फैक्ट्री होती है, ठीक, कोयल डस्ट, ठीक, कोयले की फैक्ट्री में जो पेशेंट काम करते हैं, जो सॉरी जो वर्कर काम करते हैं उनको होने के एंथ्रोकोसिस होने के चांस होते हैं, क्योंकि उसके अंदर कोयल डस्ट की वजह से जो होता है, जो डिजीज होती है वो एंथ्रोकोसिस जो क्या कहते हैं, कोयल डस्ट क्या होती है, लंग्स के अंदर जाके जमा हो जाती है, जिसकी वजह से एंथ्राकोसिस होने के चांस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो एंथ्राकोसिस किसकी वजह से होता है, कोयल डस्ट की वजह से होता है। उसके बाद जो मंडे फीवर है, ठीक है, और मंडे फीवर किसको कहा गया है, ठीक है, मंडे फीवर कहा गया है, जो मंडे फीवर है वो किसको कहा गया है, मंडे फीवर कहा गया है बिजिनोसिस को। बी बिजिनोसिस, बिजिनोसिस क्या होती है, बिजिनोसिस होती है, जो बिजिनोसिस होता है वो क्या होता है, जो कॉटन डस्ट होती है, जो कॉटन होती है अपनी, ठीक है, उससे जो फाइबर होते हैं, उसके छोटे छोटे फाइबर होते हैं, उससे बनने वाली जो डस्ट होती है, ठीक है, वो क्या करती है, जब अपन इनहेल करते हैं तो उसकी वजह से होने वाला जो डिजीज है उसको क्या नाम देते हैं अपन, बिजिनोसिस नाम देते हैं, ठीक है। और ये मंडे फीवर इसको नाम क्यों दे, क्यों दिया जाता है, ठीक है, जब, जब क्या होता है, जब भी कोई पेशेंट, जब भी कोई वर्कर, ठीक है, वर्कर क्या होते हैं, इस फैक्ट्री में काम करने के बाद क्या करते हैं, वेकेशन पे जाते हैं, ठीक है, वेकेशन पे जाने के बाद जब उनको, जब उनको वेकेशन में जाने के बाद जब ये डिजीज कंडीशन पैदा होती है, कौन सी, बिजिनोसिस, ठीक है, कौन सी वाली, बिजिनोसिस वाली, ठीक है, ये वाली बिजिनोसिस वाली, ठीक है, तो बिजिनोसिस जब वो वेकेशन पे जाते हैं तब ये डिजीज ज्यादा होने के चांस रहते हैं, तो इसलिए इस डिजीज को क्या नाम दिया है, इस डिजीज को नाम दिया है मंडे फीवर। तो right answer will be B. इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलो आज इतना ही क्वेश्चन थे और धीरे धीरे आप थोड़ा आज एक्सप्लेन कम किया था इसलिए थोड़े क्वेश्चन कम आए थे। तो ये जो क्लास है इसको आप शेयर कीजिएगा, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ, अपने जितने भी फ्रेंड है उनके साथ, ठीक है। और सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक भी कीजिएगा, ठीक है। और आगे वैसे एक और, एक और मैं क्लास लाने वाला हूँ थोड़े दिनों में, ठीक है, जिसके अंदर समथिंग समथिंग मुझे जहाँ तक पता है सारे क्वेश्चन मैं कम्युनिटी के डाल दूंगा उसमें। और रही बात इस पेपर की, तो पेपर एनएचएम जैसा हार्ड नहीं आएगा, ओनली टेन क्वेश्चन जो मिलाने वाले हैं, ठीक है, जो मिलान आता है, ठीक है, जितने भी जो क्वेश्चन आए थे ऑप्शन के अंदर ऑप्शन आए थे, ठीक है, वो दस क्वेश्चन ज्यादा नहीं आएंगे, क्योंकि सीएचओ का जो पेपर था वो पहले अधीनस्थ बोर्ड ने पहले बनाया हुआ है, ठीक है, अभी कुछ दिन पहले ही बनाया, दो हज़ार इक्कीस या बाईस के या तेईस के अंदर बनाया था, तब ऐसा पैटर्न नहीं था, अगर चेंज करना होता तो उसी टाइम कर देता। तो ऐसा कुछ नहीं है, आप आराम से पढ़ते रहिए। और मेनली सिक्सटी परसेंट जो कोर्स है वो आएगा कम्युनिटी से, कम्युनिटी से आएगा। तो आज बस यही यहाँ तक ही। तो अगली क्लास थोड़े दिनों में वापस मैं एक और क्लास लूंगा। धन्यवाद।